एक South Korea India South Korea friendship park भी बिल्ड किया जाएगा। डिफेंस सेक्टर में हमने ये देखा है कि के नाइन वज्र को मिलकर कंस्ट्रक्ट किया है South Korea और इंडिया ने इन इंडिया। और अब यह पॉसिबिलिटी है कि इंडिया बिलियंस ऑफ डॉलर्स की जो Mine Sweeper Ships हैं ये लीज पर लेगा फ्रॉम South Korea. जी हाँ, परचेज नहीं करेंगे, हो सकता है कि पाँच साल के लिए, दस साल के लिए, किसी भी टेन्योर के लिए हम लीज पर ले mine sweeper ships from South Korea. यहाँ पे आप देखेंगे इस पे आर्टिकल है, राजनाथ सिंह जी बहुत ही जल्द बातचीत करेंगे साउथ कोरियन डिफेंस मिनिस्ट्री के साथ और हो सकता है कि 2021 में ही ये डील पूरी हो जाए। और इंडिया के लिए देखो ये जो माइन स्वीपर्स हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट है। बाय the way इनका जो टेक्निकल नाम है, कंप्लीट नेम आप कह सकते हैं, ये है एम सी एम वी, मतलब कि mine counter measure vessels. India 2005 से कोशिश कर रहा है कि हमको ये एम सी एम वीज मिल जाए, मगर प्रॉब्लम यहाँ पर ये थी कि कभी भी इसकी कोई डील प्रॉपरली हो नहीं पाई। 2016 के आसपास ये बात चल रही थी कि शायद South Korea की एक कंपनी है कैंगनाम कॉर्पोरेशन के नाम से, ये बनाएंगी 12 mine sweeper ships Goa shipyard limited में, मगर बाद में जो ये डील थी फाइव बिलियन डॉलर्स की, ये हो गई कैंसिल। तो अब ये बात चल रही है कि शायद मेक इन इंडिया ना करके सीधा हम लीज पर ले लें ये ships from South Korea. Now ये माइन काउंटर मेजर वेसल्स होती क्या है, इंडिया को इसकी आवश्यकता क्या है, डिस्कस करेंगे। बहुत कुछ यहाँ पे आपको जानने को मिलेगा। So a lot to know, a lot to discuss as always. But before we begin, एक क्वेश्चन यहाँ पे मैं आपसे पूछूंगा। क्वेश्चन आपके लिए ये है कि I N S ध्रुव ये हाल ही में न्यूज़ में है, आपको ये बताना है कि इस इंडियन नेवल शिप का प्राइमरी पर्पस क्या है। ये हैं यहाँ पे आपकी options, to hunt submarines, to track missiles और satellites, to look for mines, या फिर to track merchant vessel. Comment section में करो आंसर, सही आंसर मैं आपको दूंगा वीडियो के एंड में। और आगे बढ़ने से पहले मैं कॉन्ग्रेचुलेट करना चाहूंगा उन स्टूडेंट्स को जिन्होंने जीते हैं prizes in the Impulse test series. Impulse test series मेरे द्वारा बनाई गई UPSC प्रीलिम्स टेस्ट सीरीज है और यहाँ पे आप देखेंगे ये है विनर्स, जो टॉप थ्री रैंक होल्डर्स हैं इनको मिलेगा one month free subscription of Unacademy's course. बाद के जो यहाँ पर रैंक होल्डर्स हैं फोर्थ टू टेंथ, इनको मिले हैं Amazon gift vouchers worth five hundred and two hundred rupees respectively. और आप लोग भी एनरोल कर सकते हैं इम्पल्स टेस्ट सीरीज में। सिंपली एक काम करो, अगर आप मोबाइल फोन पे हैं पहले Unacademy की जो ऐप है डाउनलोड कर लो, रजिस्टर कर लो और फिर यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया हुआ है ना Unacademy Impulse, ये क्लिक कर लो, आपके सामने खुलेगा ये पेज और फिर यहाँ पे क्लिक कर देना एनरोल पर। एनरोल पे जैसे ही आप क्लिक करोगे, अगर आपसे पूछता है यहाँ पर एक कोड, कोड डाल देना PD10 और आप हो जाओगे यहाँ पर एनरोल। आपको तीन हाई क्वालिटी टेस्ट मिलेंगे एवरी सिंगल वीक। और अगर यहाँ पे आप करते हैं अच्छा परफॉर्म, आपकी रैंक आती है वन टू टेन, तो आपको मिलेंगे यहाँ पर प्राइजेस और आपका नाम भी मैं फीचर करूंगा in the video. So prepare for UPSC prelims professionally and enroll in Unacademy Impulse made by me Prashant Dhawan.
ना अगर हम बात करें भारतीय नौसेना की, तो हमारे पास बहुत टाइप की शिप्स हैं, aircraft carrier, nuclear powered submarines, conventional submarines, frigate, destroyers. Indian navy बहुत स्ट्रांग है, मगर हमारे पास एक टाइप की शिप आज के समय बिल्कुल नहीं है और ये शिप है माइन स्वीपर्स। हमारे पास एक टाइम पर दो टाइप के माइन स्वीपर क्लास थे। फॉर एग्जांपल एक था माहे क्लास माइन स्वीपर और दूसरी पुडुचेरी क्लास माइन स्वीपर। दोनों हो चुकी हैं आज के समय डीकमीशन। तो 2021 में इंडिया के पास कोई भी माइन स्वीपर नहीं है। ये एक बहुत अलार्मिंग बात है और काफ़ी डेंजरस भी है हमारी नेवी के लिए। नाउ यहाँ पे आप पूछेंगे अच्छा चाइना के पास तो काफ़ी सारी होंगी, तो इसका आंसर है हाँ, चाइना के पास आज के समय तीन क्लास हैं ये माइन काउंटर मेजर शिप्स की, मतलब माइन स्वीपर शिप्स की। यहाँ पे आप देख पाएंगे ये इनका नाम है और ये है यहाँ पे शिप्स जो आज के समय एक्टिव है इन पीपल्स लिबरेशन नेवी। और चाइना ने प्राइमरली जो ये माइन स्वीपर्स हैं ये खुद बनाई है अपने देश में, ताइवान को ध्यान में रखते हुए। माना यह जाता है कि ताइवान ने अपने आसपास बहुत ही बड़े स्केल पर नेवल माइंस बिछा रखी है। Now wait, mines mines होती क्या है? ज़्यादातर सुना था एंटी टैंक माइंस, ये नेवल माइंस भी होती हैं। देखिए माइंस प्राइमरली आप अगर देखो मिलिट्री कॉन्फ्लिक्ट में तो दो टाइप की आपको दिखेगी, एक तो होती है लैंड माइन और दूसरी नेवल माइन। लैंड माइन भी दो टाइप की होती है, एक तो होती है एंटी पर्सनल लैंड माइन, जहाँ पर सिर्फ दो केजी का वेट भी अगर उस लैंड माइन पे पड़ गया तो वहीं पर बूम विस्फोट हो जाएगा और जिस ह्यूमन बीइंग ने, जिस सोल्जर ने उस पर कदम रखा है वो वहाँ पे मर जाएगा। फिर होती है एंटी व्हीकल लैंड माइंस, इनको आप एंटी टैंक माइन भी कह सकते हैं। I am sure आपको याद होगा बॉर्डर फिल्म में जो एक फेमस सीन है, सुनील शेट्टी एक एंटी टैंक माइन लेके जाते हैं और ये एक टैंक के नीचे बिछा देते हैं, तो वो बेसिकली थी एक एंटी व्हीकल लैंड माइन। तो ये तो हमने बात कर ली है ज़मीन की। नाउ जो ये सेम कॉन्सेप्ट है ना माइन का, ये एक्चुअली नेवल वॉरफेयर में भी एक्सटेंसिवली यूज होता है और इनको हम कहते हैं नेवल माइन। इस तरीके से बिछाई जाती है नेवल माइंस, पानी की सतह से थोड़ा सा नीचे होती है ये, ताकि कोई शिप इसको दूर से देख ना पाए। और अगर मान लो कल को कोई शिप यहाँ पे गुजरती है तो वो शिप होगी काफ़ी डेंजर में। ना सिर्फ शिप, इवन सबमरीन को भी अगर ये माइन टच कर ले तो इस तरीके से ये हो जाएगी बिल्कुल डिस्ट्रॉयड। और अगर कोई शिप इस लैंड माइन को छू लेती है तो इमीडिएटली काबूम, इस तरीके से आपको दिखेगा एक एक्सप्लोजन इन द सी। तो नेवल लैंड माइंस देखिए आज के समय भी यूज़ की जाती है। ऑस्ट्रेलियन नेवी मानती है कि चाइना एक्सटेंसिवली इसको यूज़ कर सकता है। इनके पास आज के समय जो बेसेस हैं हम्बनटोटा में, मालदीव्स में, और इवन ये लोग कोशिश कर रहे हैं कि सेशल्स में बेसेस बने, तो इसमें पॉसिबिलिटी है कि इन द फ्यूचर चाइना एक बहुत बड़ा जाल बना दे नेवल माइंस का in the Indian Ocean. Now in naval mines से बचने के लिए आपको क्या चाहिए? ऑब्वियसली आप समझ गए होंगे, आपको चाहिए mine sweepers. Mine sweepers military vessel का काम यही होता है कि इन नेवल माइंस को ये डिटेक्ट करे और जो बहुत ज़्यादा एडवांस लेवल की माइन स्वीपर्स होती हैं वो पहले इसको करती है डिटेक्ट। बाकी जो नेवल शिप्स हैं, for example aircraft carrier, frigate, destroyer, उनको कहती है आप पीछे रहिए। फिर वो माइन स्वीपर रिलीज कर सकती है एक यूएसवी या फिर बीपीएयूवी, और इन दोनों के थ्रू जो यहाँ पर ये माइंस है इसको ये कर सकती है डिस्ट्रॉय।
एक नॉर्मल माइन स्वीपर इस तरीके से काम करेगी। यहाँ पे आप देखेंगे ये मेन माइन स्वीपर शिप है, यहाँ पर इसकी एक जो एक्सटेंशन बोर्ड है भेजी जा रही है और इसके अंदर यहाँ पे कनेक्टेड होगा एक B P A U V. B P A U V काफ़ी बार इस माइन को ट्रिगर कर देगा और यहाँ पे हो जाएगा एक विस्फोट। और इस तरीके से ये माइन स्वीपर्स काम करती है। आ, क्या इनको डीएक्टिवेट किया जा सकता है? ये जो यहाँ पे माइंस हैं, देखो डीएक्टिवेट होती नहीं है, ये एक्सप्लोजन ही होते हैं इनके। काफ़ी बार जब माइन स्वीपर्स काम कर रही होती है तो दूर से देखकर काफ़ी एक भयानक दृश्य दिखता है कि अचानक से पानी में से लगातार विस्फोट हो रहे हैं एक के बाद एक। तो वहाँ पे बेसिकली माइन स्वीपर्स रास्ता क्लियर कर रही होती हैं फॉर सबमरीन्स, फॉर फ्रिगेट्स। और इवन दो इनके पास खुद अटैक करने के लिए कोई ज़्यादा मिसाइल या कुछ होती नहीं है, मगर इनके बिना कई नेवीज ऑपरेट कर नहीं सकती। और मैं आपको ये बता दूं कि इंडियन नेवी के पास आज के समय एक भी माइन स्वीपर ना होना बहुत डेंजरस है फॉर आवर डिफेंस। ना यहाँ पे आप पूछ सकते हैं, वाह माइंस तो एक बहुत ही ज़्यादा सिंपल कॉन्सेप्ट लग रहा है, क्या चाइना जेन्युइनली इनको यूज़ करता होगा? देखिए क्वाड कंट्रीज़ को एक्चुअली काफ़ी कंसर्न है माइंस को लेकर, क्योंकि हम जितनी बड़ी शिप्स बना लें, जितना बड़ा कोई सबमरीन हम कंस्ट्रक्ट कर लें देश में, एक माइन उसको आराम से कर सकती है डिस्ट्रॉय। यहाँ पे आप देखेंगे ये एक रिसर्च पेपर है by the Royal Australian Navy. यहाँ पे इनका एक पेज बहुत ही इंटरेस्टिंग है जहाँ पर ये ओपनली ये कहते हैं कि एक्चुअली जो ये माइंस है ना, ये बहुत ही आसानी से किसी भी कंट्री की जो नेवी है इसको कर सकती है डिस्ट्रॉय। और ऑस्ट्रेलियन नेवी ने अपने रिसर्च पेपर में प्राइमरली यहाँ पर बात करी है चाइनीज टोटल एक्सक्लूजन जोन के बारे में नियर द स्पार्टले आइलैंड्स। ये मानते हैं कि चाइना ने ऑलरेडी बहुत ही बड़े स्केल पर साउथ चाइना सी में ये नेवल माइंस बिछा दी हैं और जो क्वाड कंट्रीज हैं उनको इसके लिए रेडी रहना होगा। यहाँ पे आप देखेंगे again all this is easily available online, आप इसको सर्च कर सकते हैं। सी पावर साउंडिंग्स, यहाँ पर ये कह रहे हैं कि चाइना के पास एडवांस सी माइंस हैं, ये एक फेटल थ्रेट है to US sea borne transport और ना सिर्फ यूएस के लिए भारत के लिए भी है ये बहुत ही बड़ा थ्रेट। ना वापस आते हैं अपने क्वेश्चन पे कि आईएनएस ध्रुव ये शिप हाल ही में काफ़ी हद तक न्यूज़ में है। आपको बताना था कि इसका मेन पर्पस क्या है, ये करेगी क्या, तो सही उत्तर यहाँ पे है option option B is the right answer. ये ट्रैक करेगी मिसाइल्स और सैटेलाइट्स को ऑफ एनिमी कंट्रीज। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे आप देखेंगे द हिंदुस्तान टाइम्स का आर्टिकल है इस टॉपिक पर। बाय द वे मैंने एक वीडियो भी बनाई है India secret nuclear missile tracking ship, तो ये भी आप देख सकते हैं to get better conceptual clarity. तो ये है अंत इस वीडियो का। Thank you for listening and as always God bless you all.